श्रीक गंगा नगर में फल सब्जी मंडी में बदला हुआ नजारा दिखा पुलिस ने संभाला मोर्च श्रीक गंगा नगर में होलसेल फल सब्जी मंडी में आशुकरवार को द्रश्य कुछ बदला हुआ नजर आया पुलिस और मंडी प्रशासन ने सुबह से ही मोर्चा इसे व्यक्तिकत रूप से आने वाले ग्रहक नजर नहीं आए। समान्य भावों में बिकी। आलू टमाटर में 2-4 रुपए किलो की तेजी देखी गई। बाहर से आने वाले फल सब्जी का स्टॉक अभी मंडी में पड़ा है। अगर 2-4 दिन बाहर से माल नहीं आया तो तेजी आ सकती है। मांग में आई कमी और फल खराब होनी के आशंका को देखते हुए होलसेल व्यापारी ओर्डर नहीं दे रहे हैं। शोहर के विभिन इलाकों से कुछ लोग फल सब्जी खरीदने के लिए आये लेकिन पुलिस और मंडी समीती कर्मियों ने इन्हें लोटा दिया। इस पर क्या कहना है फल सब्जी मंडी समीती के परिवेक्ष हेमराज कुरहाने का सुनिये। सेतिया फर्म पुलिस चौक के प्रभारे सुर्जी सिंग ने क्या कहा देखिए। अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्यपुन खपरों से अपडेट रहना चाते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्प्टी न्यूज को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर